नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले की मणिकर्ण घाटी में एक अजीबो गरीब घटना सामने आई है। मामला शुक्रवार रात का है। पार्वती नदी की लहरों में एक नीली सी रोशनी नजर आई और इस रहस्यमयी रोशनी को देखने के लिए लोगों की भीड़ जम गई। कई लोगों ने इस नीली रोशनी का वीडियो भी बनाया। काफी देर तक ये रोशनी नदी की लहरों में चमकती रही। फिलहाल ये मामला पुलिस के पास भी पहुंच चुका है। खबरों की माने तो कुल्लू की मणिकर्ण घाटी की पार्वती नदी में शुक्रवार देर शाम को रहस्यमयी रोशनी देखे जाने का दावा किया गया। सोशल मीडिया में इस घटना के कई वीडियो वायरल हो रहे हैं। काफी देर तक ये रोशनी नदी की लहरों में चमकती रही। इस दौरान जैसे ही लोगों को रोशनी के बारे में पता चला तो वो भी मौके पर पहुंचने शुरू हो गए। ज्योतिषाचार्यों और खगोलविदों का कहना है कि ये एक खगोलीय घटना का हिस्सा हो सकता है। दरअसल शुक्रवार को चंद्रमा, शुक्र और बृहस्पति ग्रह एक साथ नजर आए थे। इसी को जोड़कर इस घटना से देखा जा रहा है। घटना को लेकर सोशल मीडिया पर लोगों की कई तरह की प्रतिक्रिया भी सामने आ रही है। कुछ लोगों ने इसे फोस्पाइन गैस बताया तो कुछ ने इसे चमत्कार कहा। साथ ही कुछ ने कहा है कि ये टेक्टोनिक एक्टिविटी भी हो सकती है, तो वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ये मणि हो सकती है। माता पार्वती की मणि नहाते समय इसी नदी में खो गई थी, इसीलिए इस जगह का नाम मणिकर्ण रखा गया है। वहीं एक युवक ने कहा है कि इस नदी में हीरे बहते हैं और ऐसा हमने बुजुर्गों से सुना है। बहरहाल नदी में दिख रही इस रहस्यमयी रोशनी पर आप अपनी राय जरूर बताइए। नमस्कार।